आपकी फेवरेट स्टार रापर रफ्तार के कुछ अरनान फैक्स चानेंगे हमारी इस वीडियो में डांसर, लेरेसिस, कंपूसर, सिंगर, जज और एक अमेजिंग रापर इतने सारे टालेंट एक इंसान में सुनने में थोड़े से इंपॉसिबल लगते हैं पर ये इंपॉसिबल नहीं है, क्योंकि रफ्तार में सारे टालेंट है और रफ्तार आज 34 के भी हो गए है हम सभी ने रफ्तार के काने जरूर सुने होंगे और कुछ गाने तो हमें वर्ड टूवर्ड रटे भी हुए होंगी पर और रफ्तार के कुछ ओफ्स्प्रीन फैक्ट ऐसी है जिनकी बार में कुछ ही लोग जानते हैं और उनी में से साथ अनोन फैक्ट की आज हम बात करने वाले हैं रफ्तार ये उनका स्टेज नेम है, ये तो आप सभी को पता ही होगा पर क्या आपको पता है कि केरिला के तिरुवनता पुरम में जन में इस स्टार रापर का असली नाम दिलन नायर है। शायब नहीं। इन्होंने करियर की शुरुवात आज़ सिंगर या रापर नहीं बल्कि आज़ दांसर की थी। और ये डांस क्लास चलाते थे जिसका एप और स्टुडेंट सिर्फ 150 रुपीस ही चार्ज किया कर देते। हम सभी ने रफ्तार को अज़ा जज कई बार देखा है पर एफेम मिलने से पहले एक रियाले की शो के पार्टिसपेंट भी रही हैं। उन्होंने अपने कलीक के साथ फिलके 2011 में डी डी डबल्स में पार्टिसपेट भी किया था और अपनी टीम को मार्ट से मानिक नाम किया था। इन सभी से पहले रफ्तार ने UCB के लिए 2006 में से इंजनान का काम भी किया है जहां इन्होंने सिर्फ 10,000 रुपे ही मिला पर देखा रफ्तार ने सिर्फ बॉलिवूर्ड में काम नहीं किया बलके इन्होंने बेंगॉल सिनिमा और हॉलिवूर्ड में भी अपना हाथ अजमाय पर शायद ही आपको पता होगा कि ये रफ्तार का अज़ा सॉंग राइटर डेड़ी सॉंग था क्या आप ये जानते हैं कि यो यो हनी सिंग और रफ्तार दोनों एक ही सॉंग ग्रुप के पार्ट थे जिसको माफिया मुदीर कहा जाता था शायद नहीं पर ये एक कॉंट्रुवर्सी की वज़े से दोनों अलग हो गए थे हानी सिंग ने रफ्तार को खुछकारों में क्रेजिट नहीं दिया था जिसके बाद रफ्तार ने इस क्रूप को छोड़ने का पैसला किया था ये वो फाक्स ही जिन्होंने एक नहीं तो दूसरे तरिके से रफ्तार के करियर को काफ़े इंफ्रुएंस किया है आपका फेवरेट रफ्तार सौं कौन का है? हमें कमेंट सिक्षन में ज़रूर बताइएगा वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा मिलूंगे आपसे नेक्स वीडियो में तब तक टेक केर